जी नमस्कार मैं ब्रजे सिंग और आप हमारा चैनल देखना सुरू कर चुके हैं सहस्त्र नियुज फिलाल अभी हम कटिहार जिले के बराडी परखट के भैस दिरा में हैं और आज हम दोस्ती का एक ऐसा मिसाल आपको पेस करेंगे हम अपने दर्सकों को दिखाने की कोसिज करेंगे आज भी इस जुग को जिसको कलियुक बोलते हैं आज भी कुछ ऐसे लोग हैं जो दोस्ती के लिए मर मिटने के लिए तयार है कहानी बड़ा दिल्चस्ब है कि एक लड़का आज आट साल पहले अपने मा बाप को छोड़ कर बाहर चला गया बाहर जाने का मतलब है कि कुछ ऐसी पड़े सानी इसके साथ आ गई जो ये घर दुआर छोड़ कर चला गया और उसके जाने के बाद साइद उसके पिता जी का देहान थो गया और जो लड़का यहां से गया उसकी पत्नी भी इंतजार में थी लेकिन जब वो आट साल नहीं आये तो आपको स्वभाविक सी बात है तो उसकी पत्नी भी नहीं रही और वो भी छोड़के चली गई लेकिन बची एक मा और मा का देख रेक आट साल तक एक दोस ने भली भाती बेटे के रूप में किया आज इनी दोनो की दोस्ती की मिशाल हम अपने दर्सकों को दिखाना चाहते हैं और हमने सोचा कि जरूरी है ऐसे दोस्तों की कहानी दिखाना ताकि लोग जो हमारे दर्सक है इन दोनों की दोस्ती से प्रेडित हों और अच्छा काम कर सकें कि आज अच्छे लोग नहीं हैं अगर अच्छे लोग नहीं रहते तो ऐसे दोस्त नहीं मिलते अभी इनका जो कहानी है कि वो लड़का आठ साल के बाद उसका किसी कारण वस कोई हादसे में उसका पैर खड़ाब हो गया और जो दोस्त आठ साल से उसकी मा का सेवा सतकार कर रहा था वह दोस्त उसको वहाँ से उसको लाया और हमको लगा कि यह कहानी बड़ा दिल्चस्प है और हम अपने दर्सकों को दिखाए लाइटिंग की जड़ा प्रोब्लम है इसके लिए हम छमा चाहते हैं अपने दर्सकों से लेकिन क्या करें इन दोनों का जो लड़का है जिनका नाम भोला जी है यह भोला जी को समय का ट्राइबं की मिलेऊ, लेकिन देखा में आप मतलब हैं को मतलब हम यह दोस्त पड़ा थे के लिए जॉट्छी से कुछ प्रेड़ना ले सकें चलिए जानते हैं क्या नाम हुआ आपका, ज्यूब्ली, और अनका आपके जो दोस्त हैं वह क्या नाम है उनका नाम का ऑ़ला ज यहां से चोड़ सब कुछ माँ बाप पतनी को चोड़ के चले गए तो क्या पता में मर भी शकता था यह दोस्त आपके लिए क्या क्या किया दोस्त अमारे लिए काफी कुछ किया इसने और मैं दोस्त का हरवार उसे ही इनका बात मानता रहता हूं इनके कहने से मैं इनका हर एक बात मानता हूं यह भी हमारे सुरू से मानते हैं जैसा हम कहते थे अचाई आप जब लाचाड हुए तो वहां के जो आपके लोग थे उनका कहना था कि ले जाओ नहीं तो हम इनको फिंक देगे नैं ऐसे वह नसे की दुनिया में कह रहे थे लेकि अफॉलब मुत फान नंबर में को द्या उसने फान करja फिर ये मिर दोस्त करते इसको तो एक प्रेंड करना भी चाहिए और थ्वी है कि domestr इन पर हमारा भरोसा भी है और यह हम पर भरोसा भी करते हैं मतलब हम जो इनसे जो कुछ कह देंगे यह भी करते हैं और हम भी करते हैं इन्हीं के कहने से हम आया अगर अन्य था अगर मेरी मां भी गई ते कुछ दिन पहले जब मैं दिलिम था तो उनकी बात नहीं रखा तो मैं तो आप दोनों का दोस्ती कितने साल से हैं? मोटा-मोटी बच्पन से ही. तो जब यह यहां से चले गए, तो यह बताई है, इनकी मा का परवरी आप ही किये. क्या सही है? हाँ, सही है. क्यूं किये थे? मतलब इसको हम भाई के तरह समझे बच्पन से ही, और यह मारा बेस्ट फ्रेंड है, और इसको हम कभी छोड़ना भी नहीं चाहे, विसा के बीच में नहीं भी था, तो हम सोचे कि उसका कमी हम पूड़ा करें और सब दिन करते ही रहेंगे, यह रहे या नहीं रहें. तो आपको लगा कि हाँ, इसका करना चाहिए, अगर यह जिन्दा है या नहीं है, लेकिन हम बेटा बन के, वो तो करते रहेंगे, और बच्पन में जब मेरे पास इस्तिती मेरा काफी खराब था, उस समय कई मा कभी भी मुझे, मतलब पराय नहीं समझा, और उतना प्यार द इसका बहान, मा, बाब, भाई, मुझे सबी मतलब काफी प्यार करते थे, तो मुझे उस दिन को जो मैं अभी तक नहीं भूला हूँ, और कभी भूलूंगा भी नहीं, अच्छा, तो इसका जो आप, इनकी मा ने आपके साथ किया, तो इसका आपने ये चुकाया, कर्ज चु अवस्तित हैं, और हम आपको बता दें, कि इस जुग में कौन किसका कर्ज चुकाता है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं, जो आज भी कर्ज का मतलब समझते हैं, जैसा इन्होंने कहा, भली भाती, आपको भी याद होगा, कि इनका जब समय खड़ाब था, तो इनके पडिवार क द्वारा ही इनका लालन पालन किया गया, और जब यह दोस्त घर छोड़ कर चले गया, तो इनकी इस घर की सारी जी मेदारी भोला जी ने उठाया, हम अपने दर्सकों को बताना चाहते हैं, कि आज भी ऐसे लोग हैं, और आज भी हम तो जरूर कायल हो गया हैं, इनके दोस् करते हैं, तो इन दोनों की तरह ही कीजिए, ताकि समाज में एक निखार आए, और लोग भी दोस्ती की अहमियत समझ सके, मैं हम ऐसा ही वीडियो आपको हमेसा दिखाते रहेंगे, तब तक के लिए